पुलिस गिरफ्त में आई इस युवक पर अपने ही नाबालिक सालिक की हत्या का इल्जाम है। हत्या भी इसने बड़े बेरहमी से अंजाम दी लेकिन कानून की नजरों से ज्यादा वक्त तक बचा नहीं रह सका। विकास उर्फ वासु को नरेला इंडस्ट्रिल एरिया थाना पुलिस ने गिरफतार कर लिया। बकॉल पुलिस तीन सितंबर की देश शाम पुलिस को महर्शी बालमी की अस्पताल से सूचना मिली। केक नाबाले को अस्पताल लाया गया है जिसे मृत करार दे दिया गया है। मृतक राहुल की उसी के घर में बेरहमी से हत्या की गई थी। घर में खून बिखरा पड़ा था। पुलिस ने परिवार आसपास की लोगों से पूछताच की। साथ ही करीब सौ सीसी टीवी कैमरों की फुटेज खंगाली। लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। पुलिस ने जानकारों के नंबर हासल किये। पुलिस ने सभी की लोकेशन चेक की। इस दोरान पुलिस को विकास पर शक हुआ। कडाई से पूछताच में फिकास ने जुर्म भी कबूला। गिरफतार आरोपी ने कबूल किया कि उसी ने अपने नाबालिक साले राहुल की हतोडे से वार कर हत्या की। उसने हत्या की वज़ा का खुलासा भी किया। राहुल की बेहन ने प्रेम विवा किया। राहुल रक अगर इसने थोड़े से सयम से काम लिया होता तो अपने शक को दूर कर लिया होता तो आज राहुल जिन्दा होता और विकास का भी ये हाल ना होता नवदीप टुड़े के लिए दीपक धया के रिपोर्ट